अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत खुश हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। और आज के व्लॉग में आप लोगों के लिए एक बहुत ज़रूरी अनाउंसमेंट है, सो व्लॉग को आपने एंड तक ज़रूर देखना है। ये इतनी प्यारी प्यारी पेंटिंग्स जो मैं आपको दिखा रही हूँ, अगर आप लोग बाय करना चाहते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ, ये मैंने एम्पोरियम मॉल से बाय की हैं। अच्छा, कोई शॉप नहीं है उनकी, आ, सिर्फ एम्पोरियम मॉल में सेकंड फ्लोर पर ना उन्होंने एक स्टॉल लगाया हुआ है, वहाँ पर जाएं और जिस भी चीज़ से रिलेटेड या जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आप लोग ख़रीदना चाहते हैं आप लोग बाय कर सकते हैं। असल में आ, मेरी जो स्टेयर्स हैं ना, जो नीचे वाले लाउंज से ऊपर वाले लाउंज की तरफ जा रही हैं, वहाँ वॉल खाली है, तो वहाँ पर मैं ये लगाऊँगी। अभी तो सिर्फ मैं आपको दिखा रही हूँ और जब मैं लगाऊंगी इंशाल्लाह वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
नहीं ऐसे भी नज़र आ रहा।
अच्छा, ये जिस स्टॉल से मैंने बाई की है ना, उनके जो ओनर हैं या सेल्समैन है, I don't know, बस वहाँ पर एक ही भाई खड़े होते हैं, तो काफ़ी यंग से हैं। उनका ना सेल करने का तरीका भी बाकी सारे सेल्समैन से हट के है। सबसे पहले जब मैं पिक्चर्स देखना शुरू हुई ना, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपको किसके लिए चाहिए। मैं उन्हें साथ साथ बताती रही और वो मुझे अच्छे से एक्सप्लेन करते रहे और फिर उसी हिसाब से ना वो मुझे सारी पिक्चर्स निकाल कर देते रहे, सारी पेंटिंग्स निकाल कर देते रहे। और सबसे एंड में उन्होंने मुझसे पूछा कि आप बताएं कि आप लाइफ में क्या बनना चाहती थी, तो मैंने उन्हें बताया, तो उन्होंने उससे रिलेटेड ये नोट मुझे लिख कर दिया, टाइप करके दिया। और इसके ऊपर ये जो येलो येलो से स्पॉट नज़र आ रहे हैं ना, तो ये उन्होंने परफ्यूम इसके ऊपर स्प्रे <laughs> करके दिया था। तो मतलब मैं इतना इम्प्रेस हुई ना कि हालांकि चीज़ आम सी है, एक आम सी पेंटिंग है, एक आम सी पिक्चर है, लेकिन उसको भी इतने अच्छे तरीके से वो सेल कर रहे थे, तो मैं काफ़ी इम्प्रेस हुई। मार्केटिंग करने का और अपनी चीज़ को सेल करने का तरीका काफ़ी डिफरेंट था। अपने हस्बैंड को मैंने काफ़ी दिनों से कहा हुआ है कि थोड़ा सा टाइम निकाल कर मुझे वहाँ दीवार में होल्स कर दें, ड्रिल मशीन हमारे पास है, तो मैं उनको कह रही थी कि प्लीज़ कर दें ताकि मैं ये हैंग कर सकूँ, लेकिन उन्हें टाइम नहीं मिल रहा था, इस वजह से ये अब तक ऐसे ही रखी हुई हैं। असल में मेरे जो हस्बैंड है ना, वो मुझे दीवार में कील नहीं ठोकने देते, वो कहते हैं तुम कीलें ठोक ठोक के सारी दीवारें ख़राब कर देती हो, तो जहाँ जहाँ तुमने लगवानी है मुझे बताना, मैं तुम्हें ड्रिल कर दूँगा। साढ़े नौ बजे का टाइम है, घर की सफाइयाँ चल रही हैं और किचन में मैंने कोफ्तों की तैयारी शुरू कर दी है। और इतनी गर्मी में कोफ्ते बनाना है तो मुश्किल, लेकिन यार क्या करें, करना तो पड़ता है ना। अगर घर वालों को खुश रखना है तो वैरायटी तो लानी पड़ती है ना फिर कुकिंग के अंदर स्पेशली।
दोनों जगह पर बराबर छोड़।
और आज मुझे मार्केट भी जाना है। आ, पहले मैं सोच रही थी कि शाम हो जाए तो फिर जाऊंगी, लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं यार, जो काम करना है सो करना है, अब धूप है नहीं है क्या करें, क्योंकि टाइम पर जाऊंगी तो ही टाइम पर वापस आ सकूंगी। असल में बच्चों के स्कूल खुलने वाले हैं तो मुझे दोनों बच्चों के यूनिफॉर्म बाय करने हैं, बैग्स बाय करने हैं, स्टेशनरी, कोर्स, ये सब कुछ देखना है, तो उसमें ना फिर टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा। इसलिए मैं सोच रही थी कि टाइम पर चली जाऊं और टाइम पर ताकि मैं घर वापस आ सकूं, क्योंकि ऑब्वियसली घर आकर मुझे डिनर की प्रेपरेशन भी करनी है।
और आप लोग बताएं, आप लोगों के बच्चों के स्कूल्स खुल गए हैं या खुलने वाले हैं? मेरा ख्याल है कि काफ़ी के तो खुल गए हैं और कुछ के अभी खुलने हैं। तो चलें, यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जनाब अपना एक नया सूट, और ये सूट मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए बाय किया है। अच्छा, मेरे हस्बैंड कभी भी किसी आउटलेट पे जाकर मेरे लिए शॉप नहीं करते, उनके पास इतना टाइम ही नहीं होता कि वो टाइम निकालें, जाएँ और लेकर आएँ। वो क्या करते हैं, डिफरेंट ब्रांड्स की वेबसाइट्स पर मेरे लिए देखते रहते हैं सूट और उन्हें जो अच्छा लगता है वो फिर मेरे लिए बाय कर लेते हैं। अब आप लोगों ने ये नहीं समझना कि हर महीने या हर 10-15 दिन बाद ही वो मेरे लिए बाय कर रहे होते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता। बस जब कभी उनके पास टाइम होता है तो वेबसाइट्स वगैरह वो देख लेते हैं, फिर अगर कोई अच्छा लगता है तो वो मेरे लिए बाय कर लेते हैं। यहाँ पर उन्होंने मेरे लिए ये लखानी का सूट बाय किया था, ऑर्डर करवाया था, थोड़ी देर पहले ही ऑर्डर आया तो मैं यहाँ पर खोल कर देख भी रही थी, सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। एल एस एम लखानी ब्रांड है, उसका ये सूट है। कलर सूट का यार मुझे ओवरऑल ना सूट अच्छा ही बहुत लगा, मतलब एक तो कलर सूट का बड़ा अच्छा है, उसके अलावा इसके ऊपर जो एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है ना वो भी इटसेल्फ बहुत ही खूबसूरत है। डल गोल्ड में और डल सिल्वर में इसके ऊपर काम हुआ है। और साथ में ये जो सूट का कलर है, I think beige ही बोलेंगे ना इसको, बेज कलर का सूट है और बेज ही इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। तो एम्ब्रॉयडरी तो मुझे बहुत ही अच्छी लगी। सबसे अच्छी बात, लॉन बहुत अच्छी है, बहुत सॉफ्ट लॉन है इनकी। और इसके साथ जो दुपट्टा दिया हुआ है ना वो नेट का दुपट्टा है। Thank God, मैंने अपने हस्बैंड को बोला शुक्र है आपने <laughs> मेरे लिए और गेंजा के दुपट्टे नहीं मंगवाए। यार अभी मैं कोई 4 से 5 दिन पहले गई थी क्रॉस स्टिच पर ना, क्रॉस स्टिच के कपड़े बहुत अच्छे आए हुए हैं, लेकिन हर एक के साथ ना ऑर्गेन्जा का दुपट्टा, मतलब एम्ब्रॉयडर्ड जितने भी मुझे क्रॉस स्टिच पर सूट अच्छे लगे ना सबके साथ ऑर्गेन्जा का दुपट्टा था। और ऑर्गेन्जा के दुपट्टे लेना इतना डिफ़िकल्ट हो जाता है, वो टिकता ही नहीं है। मैंने बारोक का बाई किया था सूट, और सूट बहुत अच्छा था, उसके साथ ऑर्गेन्जा का दुपट्टा था। बिलीव करें जैसे लिया था ना आज तक वैसे ही पड़ा है, क्योंकि वो पहना ही नहीं जाता। और अगर कहीं बाहर जाना है और मुझे पहन कर जाना पड़ जाए तो वो तो बस सेफ्टी पिन्स के साथ उसको ऐसा पहले सेट करना पड़ता है, मैं क्या बताऊं। और गर्मी अलग लगती है। यहाँ पर ये इसका ट्राउज़र है, ट्राउज़र प्लेन है यार, बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा है। आ, मैंने तारीफ़ें इतनी कर दी हैं जैसे आ, इन्होंने मुझसे कोई शाउट आउट लिया हुआ है, लेकिन असल में आपको पता है मैं आपको लॉन्स वगैरह के बारे में बताती रहती हूँ, तो इसलिए मैं खुल के रिव्यूज़ देती हूँ किसी भी चीज़ के बारे में। ये दुपट्टा है जी इसका, और दुपट्टे के ऊपर देखें ये जो एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है ना, ये बिल्कुल डल गोल्ड और डल सिल्वर में, और जो इसके बॉर्डर्स हैं उनके ऊपर बेज कलर में एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। दुपट्टा बड़ा खूबसूरत लगा मुझे, ओवरऑल काफ़ी डिसेंट और बहुत अच्छा सूट था। इसकी ओवरऑल लुक मैं दिखा देती हूँ, इस पर जो पोस्टर है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, साथ के साथ मैं आपको इसकी प्राइस भी बता देती हूँ।
एल एस एम लखानी का ये सूट है, पाँच हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, छः हज़ार ही कह लेना, छः हज़ार इसकी प्राइस है। और अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मुझे इनके कपड़े कैसे लगते हैं, तो भाई मैंने पर्सनली ना तो इनके कपड़े कभी देखे हैं, ना मैंने कभी वेबसाइट पर इनके डिज़ाइन देखे हैं, मुझे लिटरली नहीं पता, ठीक है। ये मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए ऑर्डर किया है। तो अगर आप मेरे से लॉन की बात पूछेंगे तो लॉन ज़बरदस्त है, बहुत सॉफ्ट लॉन है और एम्ब्रॉयडरी भी एकदम ज़बरदस्त हुई हुई है। पोस्टर पर मैंने आपको इनका वेबसाइट एड्रेस दिखा दिया है, आप लोग ऑनलाइन जाकर डिज़ाइंस देख सकते हैं, अगर बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। तो थोड़ी देर पहले मेरे हस्बैंड आए थे तो उन्होंने मुझे कहा कि आज मुझे पराठे बनाकर दो, और मेरे हस्बैंड को ये चौकोर वाले जो पराठे होते हैं ना, स्क्वायर पराठे, ये बड़े पसंद हैं। यहाँ पर मैं उनके लिए पराठे बना रही हूँ। और जी चलें अब चलते हैं हम अपनी अनाउंसमेंट की तरफ। बहुत ज़रूरी अनाउंसमेंट है, सबने देखनी है। इसके अलावा वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी कि इस बार मेरी यूट्यूब की इनकम कितनी आई है। अगर आपको अब तक मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ सबसे पहले मेरी वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। चलें अब मैं आती हूँ अपनी अनाउंसमेंट की तरफ। आप लोगों को अपनी यूट्यूब की इनकम भी बताऊँगी, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से एक बात करना चाहती हूँ। देखें, मैंने मोटिवेशनल वीडियोज़ बनाई, घर में बैठी हुई औरत को मैंने मोटिवेट किया, उसको बताया कि वो भी कुछ कर सकती है, वो भी अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है, वो भी चैनल बना सकती है, ठीक है। लेकिन मैंने ये देखा है कि जितनी भी ख़वातीन अपना चैनल रन कर रही हैं, नंबर एक, उनका जिस चीज़ पर फोकस होना चाहिए ना, उस चीज़ पर फोकस तो है ही नहीं, और जिस चीज़ पर नहीं होना चाहिए सबसे ज़्यादा फोकस उसी चीज़ पर है। कोई भी यूट्यूबर जो अभी स्ट्रगलिंग फेज़ में है वो इस चीज़ पर फोकस नहीं कर रही कि उसका कंटेंट अच्छा होना चाहिए। फोकस है तो सिर्फ किस चीज़ पर, व्यूज़ नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे, व्यूज़ नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे। अरे भाई, इस चीज़ की टेंशन छोड़ दें, डेढ़ साल इस चीज़ के बारे में नहीं सोचना आपने। और अगर डेढ़ साल आपने मेहनत कर ली है फिर भी आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे तो इसका मतलब ये है कि आपका कंटेंट अच्छा नहीं है। आप अपने कंटेंट को अच्छा करें, सबसे मेन फोकस आपका अपने कंटेंट पर होना चाहिए। कुछ मुझे मैसेज मैसेजेस इंस्टाग्राम पर ये भी आते हैं कि दो साल हो गए हैं, डेढ़ साल हो गए हैं, लेकिन रिजल्ट्स नहीं मिल रहे। इसीलिए नहीं मिल रहे ना कि आपका कंटेंट नहीं अच्छा लग रहा लोगों को। फिर कहते हैं जी हम हम शायद वीडियो नहीं सही तरीके से अपलोड कर रहे या शायद हम टैग्स नहीं सही लगा रहे। अरे यार, यकीन करें इन चीज़ों की बिल्कुल कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। बाज़ ऐसी वीडियोस भी वायरल हो जाती हैं जिन पर कोई टैग, कोई डिस्क्रिप्शन लगा हुआ ही नहीं होता, ठीक है। अगर आपका कंटेंट अच्छा होगा, अगर आपकी वीडियो अच्छी होगी तो ख़ुद ब खुद लोग आपको सब्सक्राइब करेंगे, ख़ुद ब खुद लोग आपको व्यूज़ देंगे। लेकिन अगर आपको व्यूज़ नहीं आ रहे तो इट मीन्स आपका कंटेंट अच्छा नहीं है। अगर आपको साल डेढ़ साल हो गया है काम करते हुए, मैं उनकी बात कर रही हूँ। और जो नए यूट्यूबर्स हैं जो अभी स्ट्रगलिंग फेज़ में हैं, देखें आप लोग क्या करते हैं, आप 25 से 30 वीडियोस डाल देते हैं और उसके बाद बस आप बैठ जाते हैं कि जी बस व्यूज़ ही नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर्स ही नहीं आ रहे। अरे यार, डेढ़ साल मेहनत तो करो ना आप लोग। मैं आपके सामने हूँ, जितने भी सब्सक्राइबर्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं मेरी स्ट्रगल को देखें ज़रा, मैं आपके सामने हूँ ना, मैंने किस तरह ग्रो किया है, किस तरह मुझे व्यूज़ आने आने शुरू हुए हैं, आप सबको बहुत अच्छी तरह से पता है।
मुझे डेढ़ साल हो गया है चैनल पर काम करते हुए, डेढ़ साल के बाद अब चैनल ग्रो करना शुरू हुआ है और still I am in struggling phase. मैं ये नहीं कह सकती कि मैं कामयाब हो चुकी हूँ, I am in struggling phase और हर दिन कोशिश करनी पड़ती है कि किस तरह से वेरिएशन लाऊं कंटेंट में, किस तरह से नई चीज़ लाऊं कि लोग मेरी वीडियोस को देखें, मेरी वीडियोस को लाइक करें।
छोड़ दें लोगों
लोगों की मिन्नतें करना कि हमारा चैनल चेक कर दें, हमें बताएं क्या ख़राबी है। कि कोई ख़राबी नहीं है यार, कोई ख़राबी नहीं है। ख़राबी सिर्फ ये है कि आपका कंटेंट अच्छा नहीं है, बस आपने उसको बेहतर करना है, उसमें अच्छी से अच्छी चीज़ लेकर आनी है, उसमें वेरिएशन लानी है। जब कंटेंट अच्छा होगा लोग खुद ब खुद आपके चैनल पर आएंगे। ज़रूरी अनाउंसमेंट ये थी कि आ रहा है जी चौदह अगस्त, पाकिस्तान की बर्थडे, हमारा आज़ादी का दिन, और इसी आज़ादी के दिन की खुशी में मैं छः चैनल्स को शाउट आउट दूंगी। देखिए मैं कोई बड़ी यूट्यूबर नहीं हूँ, मैंने तो अभी सीखा भी नहीं है, मैं सिर्फ सीख रही हूँ, ठीक है। लेकिन मैं अपनी तमाम उन बहनों को सपोर्ट करना चाहती हूँ जो स्ट्रगल कर रही हैं, मेहनत कर रही हैं और स्ट्रगल कर रही हैं। तो ऐसे छः चैनल्स को मैं ख़ुद सेलेक्ट करूँगी, आ, मैं देखूंगी चैनल्स पर जाकर जिनका काम अच्छा है, जिनकी वीडियोस मुझे अच्छी लगेंगी, तो ऐसे छः चैनल्स को मैं चूज़ करूंगी और फिर चौदह अगस्त की खुशी में ऐसे छः चैनल्स को मैं बिल्कुल फ्री शाउट आउट दूंगी, ठीक है। और ये वीडियो कब आएगी ये मैं जल्द ही कम्युनिटी में अनाउंस कर दूंगी, तो आप लोगों ने वहाँ पर कम्युनिटी में मुझसे इन टच रहना है। जिन चैनल्स को मैं पहले फ्री शाउट आउट्स दे चुकी हूँ उनके नाम मैं इसमें कंसीडर नहीं करूँगी। इसके अलावा मुझे प्लीज़ इंस्टाग्राम पर आकर इस किस्म के मैसेजेस ना करें कि हमारी हेल्प कर दें, घर में ये मसले हैं वो मसले हैं। देखिए मैं ज़िक्र नहीं करना चाहती लेकिन मुझे मजबूरन करना पड़ता है, तो इस तरह के डीएम्स ना करें। अगर आपका काम अच्छा हुआ, अगर आपकी वीडियोज़ मुझे अच्छी लगी तो ही मैं आपके चैनल को प्रमोट करूँगी। जो जो चैनल शाउट आउट के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो कमेंट्स में जाएं, अपने अपने चैनल का सिर्फ लिंक शेयर करें, कोई बात नहीं लिखनी, सिर्फ लिंक शेयर करें ताकि डायरेक्ट मैं उनके चैनल पर चली जाऊं, ठीक है।
और इस महीने
महीने मेरे यूट्यूब करियर की सबसे ज़्यादा इनकम मुझे आई है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। मैं जितना अल्लाह पाक का शुक्र अदा करूँ कम है। इनकम कितनी आई है जनाब मैं आपको बता देती हूँ, सेवेंटी प्लस टेन, इसके साथ थाउजेंड भी लगा लें, ये मेरी टोटल इनकम आई है। एग्जैक्ट फिगर्स इसलिए नहीं बताए कि सुना है कि शायद कोई कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह आ जाता है। तो अब आप लोग ये सोचें कि मेरे सिर्फ अभी उन्नीस हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं और व्यूज़ भी आपके सामने हैं, तो देखें इतनी इनकम आई है। और ये जो हमारी बड़ी बड़ी यूट्यूबर्स हैं माशाल्लाह, जिनके लाखों में सब्सक्राइबर्स हैं और काफ़ी अच्छे उन्हें व्यूज़ आते हैं, तो सोचें वो कितना अर्न कर रही हैं। ये सारा कुछ पैसे वगैरह दिखाना ये मैं करना नहीं चाहती थी क्योंकि मुझे ये काफ़ी छिछोरी लगती हैं इस तरह की चीज़ें, और शायद मेरे आ, मेरे अम्मी अब्बू मेरे हस्बैंड को भी ये चीज़ अच्छी ना लगे, लेकिन सिर्फ आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए ना मैंने इस क्लिप को बनाया ताकि मैं अपनी उन औरतों को मोटिवेट कर सक कर सकूं कि यार जब मैं घर में बैठकर ये कर सकती हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकती। कर सकती हैं, हिम्मत तो करें ना। मुझे किसी ने प्रमोट नहीं किया, मैंने कभी किसी से नहीं पूछा मेरा चैनल चेक करें, मैंने कभी किसी को नहीं कहा मेरी हेल्प करें। मैंने जो किया अपने पैरों पर खड़े होकर किया। जब मैं कर सकती हूँ तो आप भी कर सकती हैं और आपने करके दिखाना है।
मेहनत, सब्र, अच्छा कंटेंट, ये तीन चीज़ें हैं जो आपको कामयाब करा सकती हैं। आप मेहनत करें, करती रहें, करती रहें, रिज़ल्ट अल्लाह ताला के हाथ में दे दें। आप लोग मेहनत करती हैं और रिज़ल्ट भी अपने हाथ में रखना चाहती हैं, नहीं, आपका काम है मेहनत करना, कोशिश करना, सिला अल्लाह ताला ने देना है। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो यार तो लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर आज फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंस्टाग्राम का लिंक मैं डाल रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लें। Best of luck to you all, take care, अल्लाह हाफिज़।